हैंड सैनिटाइजर मेकिंग बिजनस कैसे शुरू करें स्वच्चता हमारी जिंदगी का एक ऐसा पहलू है जिसके बारे में हर कोई चिंतित रहता है और जब बात आती है करोना वाइरस जैसे खतरनाक बिमारी की तो ऐसे में खुद को संक्रमित होने से बचने के लिए लोग हर तरा की कोशिश करते हैं फिर चाहे वो स्वच्चता को लेकर ही क्यों ना हो लोग खुद को संक्रमर से बचाने के लिए हैंड वाश और हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करते हैं इसलिए इसकी डिवान बाजार में बहुत ज़ादा बढ़ गई है और बाजार में जिस चीज की डिवान सबसे ज़ादा होती है अगर उसका बिजनस शुरू किया जाए तो प्रॉफिट होता ही है आज इस वीडियो में हम आपको हैंड सैनिटाइजर बिजनस की पूरी जानखारी देंगे हैंड सैनिटाइजर मैनुफेक्टरिंग के लिए लोकेशन का चैन कैसे करें छोटी स्तर पर हैंड सैनिटाइजर बनाने का बिजनस घर पर ही शुरू किया जा सकता है इसके लिए आपको कहीं बाहर से अलग से कोई जगा लेनी की ज़रूरत नहीं है ऐसे में आप जल्द से जल्द इसका कच्चा माल बाजार से खरीद कर घर पर ही इसकी मैनुफेक्टरिन शिरू कर सकते हैं Hand sanitizer बनाने के लिए raw material चाहिए किन-किन जरूरी license की आविशकता होगी अगर आप hand sanitizer बनाने का वेवसाइग घर से छोटे स्थर पर शुरू कर रहे हैं तो आपको किसी भी license या registration की जरूरत नहीं है निवेश कितना करना होगा Hand sanitizer बनाने के business में आपको लगबग 5-10,000 रुपे का investment करना पड़ सकता है इतने में hand sanitizer बनाने में इस्तेमाल होने वाली सभी चीज़ें आप आराम से खरीच सकते हैं यहाँ पर लागत का जो amount बताया गया है वो कम से कम लगबग बाला है यह लागत भड़ भी सकती है आपके business के हिसाब से Profit कितना हो सकता है इन दिनों hand sanitizer की बढ़ती demand के चलते इसमें कोई doubt नहीं है कि इस business में आपको मुनाफ़ा मिलने के chances हैं या नहीं इस business से आप रोजाना लगबग 30-5000 रुपे तक की कमाई कर सकते हैं Hand sanitizer बनाकर बेचने के स्वेवसाय से आप ना सिर्फ अपनी कमाई का लाब उठा सकते हैं बलकि एक तरीके से इन दिनों फेले खतरनाक करोना वाइरस से आप लोगों को बचाने के लिए hand sanitizer उपलब्द कराकर उनकी मदद भी कर सकते हैं इसलिए इन दिनों अगर आप hand sanitizer बिजनस शुरू करते हैं तो ये आपके लिए एक बेतर बिजनस साबित हो सकता है आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें ऐसे बिजनस आइडियास के लिए कमेंट करके हमें जरूर बताएं